अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की शादी के पहले का समारोह देख पूरी दुनिया दंग थी और अब शादी समारोह की शुरुआत भी अलग अंदाज में हुई है। अंबानी परिवार ने वंचित परिवारों की पचास गरीब कन्याओ का सामुहिक विवाह कराया। इस मौके पर रिलाइंस फाउन्डेशन की चेर बरसन नीता अंबानी भावुक हो गई। उन्हों ने कहा कि इन जोडों को देखकर एक मान जैसा अहसास हो रहा है। सामुहिक विवाह संपन होने के बाद नीता अंबानी ने कहा आज इन सभी जोडियों को देखकर बहुत ही आनंद हो रहा है। मैं एक मान हूँ और एक मान को बहुत खुशी होती है अपने बच्चों को शादी करते देखकर आज से राधिका और अनंद के शुब लगन के सा परे उत्सव शुरू हो रहे हैं मेरा सौ भाग्य है कि मैं यहां आई हूं इनका जीवन सुख में हो सामुहिक विवाह में शामिल हुई गरीब कन्याओ के परिवारों ने अंबानी परिवार का आभार जताया और शुक्रिया कहा शादी में शामिल होने वाले लोगों का कहन मिला है नीता अंबानी हमारे लिए भगवान बनकर आई है अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट के शादी की रस्मों की शुरूआत गरीब कन्याओं के सामुहिक विवाह से हुई वंचित परिवारों से जुले 50 से अधिक जोडे मुंबई से 100 किलोमीटर दूर पालगर स आई थे सामुहिक विवाह का आयोजन रिलाएंस कॉर्पोरेट पार्क में किया गया इस सामुहिक विवाह में वर्व वधू पक्ष के करीब 800 लोग शरीक हुए इस मौके पर अंबानी परिवार ने ऐसे कई सामुहिक विवाह करवाने का संकल्प लिया नव विवाहितों को अंबानी परिवार ने शुब कामनाई दी। गद्दे तक ये आदिशा मिल थे। गौर्तलब है कि अनंता अंबानी और राधिका मर्चेंट की शादी बारह जुलाई को है। इससे पहले अंबानी परिवार ने परोपकार का कारे किया है। अनंत राधिका की शादी से पहले परिवार ने 50 प्रिवलेजड जोडों का घर बसाया है। हालांकि इस समारोह के दौरान अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट नहीं दिखे है। आगने से उदशियों बचका कांशन अंबान अंबानी खवची । कर दो कि अखिए अब बाद कर दो एंदे को कि आप हुआ।